Hey guys welcome back to another video. तो देखो, काफ़ी बार आपने मेरी वीडियोस में देखा होगा कि मेरा जो डॉग है वो इस तरीके से सोता रहता है। अब इस तरीके से सोने का रीज़न क्या होता है, पता है क्या होता है, मैं बताता हूँ। आज की वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है बहुत ज़्यादा। डॉग को आपने देखा होगा काफ़ी बार वो फनी वे में लेटे रहते हैं, कभी ऐसे टेढ़े हो गए, कभी वैसे, कभी सुकड़ के, कभी फैल के, कभी लॉइन पोजीशन में, कभी कर्व हो गए, मतलब बहुत सी पोजीशन उनकी होती है। तो आज मैं कुछ पोजीशन को लेके आया हूँ, उस पोजीशन को मैं आपको बताऊंगा इसका मतलब क्या होता है। अगर डॉग सो रहा है तो वो क्या इंडिकेशन देना चाह रहा है, क्या उसकी बॉडी लैंग्वेज है, उसके बारे में आज बात करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बने रहो। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको ये एक पिक दिखाता हूँ, ये वाली। यहाँ पे डॉग बहुत ज़्यादा सुकुड़ के राउंड होकर सो रहा है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब पता है क्या होता है? इसका मतलब दो विकल्प होते हैं। सबसे रीजन ज़्यादा दो मतलब होते हैं। सबसे पहला मतलब क्या होता है? सबसे पहला मतलब ये होता है कि डॉग अपनी बॉडी को वार्म करने की कोशिश कर रहा है, मतलब उसको गर्मी चाहिए। लाइक सर्दी के मौसम में वो ऐसे सोते हैं, या फिर कभी कभी उन्हें रात में सर्दी लगती है तब वो ऐसे होकर अपनी बॉडी को गर्म रखने की कोशिश करते हैं। दूसरा, वो अपनी बॉडी के पार्ट्स बचाने की कोशिश करते हैं, लाइक उनके जो चेस्ट एरिया होता है, पेट का एरिया होता है, ऑर्गन्स होते हैं, उनको कवर करने की कोशिश करते हैं ताकि जिस टाइम वो सो रहे हो अगर कोई अदर एनिमल या कोई अदर चीज़ उन पर अटैक करे तो मतलब उनको डैमेज ना हो जाए कहीं नीचे के पोजीशन में, इसलिए वो उसको कवर करके पूरा सोते हैं। तो इसलिए ये पोजीशन होती है उनकी सोने की। अब चलते हैं दूसरी पोजीशन की ओर। तो देखो, काफ़ी बार आपने डॉग को इस तरीके से सोता हुआ देखा होगा, ये बहुत ज़्यादा फनी मुझे लगता है मेरे डॉग ऐसे सोते हैं। इसका मतलब होता है comfort, relax, trust, environment happy. मतलब ये जो मैंने नाम आपको बताया अभी, ये ऐसा डॉग को लगता है कि ये मेरी जगह है, मेरा घर है, एनवायरनमेंट मेरे लिए बिल्कुल सेफ है, मैं खुश हूँ आराम से। तो इस पोजीशन में वो ऐसे सोता है, मतलब जब उसके साथ ऐसा होता है तो वो इस पोजीशन में आके सोता है, आराम करता है। मेरे जो मैंने आपको चीनी का दिखाया स्टार्टिंग में ये वाला पिक, तो ये वो भी ऐसे ही सोती है हमेशा। तो चलो अब चलते हैं अगली पोजीशन पे। अब है सुपरमैन पोजीशन करके एक होती है, वो मैं लास्ट में पिक दिखा देता हूँ आपको साइड में, सॉरी। अब होती है सुपरमैन करके, सुपरमैन पोजीशन वो होती है ये वाली, इस साइड में आप देख रहे हो इस तरीके से, इस तरीके से डॉग जब सो रहा होता है ना तो पता क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये है कि डॉग सो नहीं रहा है, वो सिर्फ एक छोटी सी नैप ले रहा है, मतलब वो ऐसे रख के बस थोड़ा सा आंख बंद करके थोड़ा सा देख रहा है कि आसपास है तो नहीं, ऐसे करके, मतलब रेडी टू, मतलब एक्टिव पोजीशन में अगर उसको लगा तो मुझे उठ, उठ, उठ के जाना पड़ेगा, खेलना पड़ेगा तुरंत, तो बस वो नैप ले रहा है, सो नहीं रहा है, तो वो चकमा दे रहा है आपको, ऐसा वो सो नहीं रहा है, बस आँख बंद करके ऐसे है, बस कुछ नहीं है, नथिंग मोर। अब काफ़ी डॉग को, मतलब मोस्टली 90% डॉग को आपने इस तरीके से सोते हुए देखा होगा, साइड स्लीप। अब इसका मतलब होता है comfort, relax, trust on owner, simple. जैसे उल्टा वो होता है सेम कुछ ना कुछ ऐसा ही इसका है। तो इसमें देखो वो सुकड़ा हुआ नहीं है, उसने अपने पेट को दबाया हुआ नहीं है, तो मतलब ना तो उसे गर्मी चाहिए ना उसे किसी चीज़ से डर है, तो मतलब वो आराम से सो रहा है, उसे सोने दो और वो गहरी नींद में है इस टाइम। ये पोजीशन ये बोलती है। तो बहुत ही ऐसी तरीके की पोजीशन है। अब चलते हैं अगले पोजीशन की तरफ, बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, मैं बताता हूँ आपको वो क्या है। अब देखिए ये जो पोजीशन है इसे कहते हैं लॉइन पोजीशन, ठीक है ना। वैसे तो इसके बहुत से नाम रखे लोगों ने, बट लॉइन पोजीशन होता है इसका। तो इस पोजीशन में क्या होता है, जब डॉग इस पोजीशन में सो रहा होता है ना, तो वो हमेशा रेडी टू अटैक हो, मान बोल सकते हैं ready to attack mean to say that, ऐसा नहीं फाइट के लिए, मतलब अलर्ट होता है हमेशा।
नॉक करे कोई डोर को या फिर कोई तुम्हारे आसपास हो या किसी भी वो डॉग के दिमाग में उस टाइम ये चल रहा होता है कि मुझे कभी भी उठ कर किसी तरफ भागना पड़ सकता है, खेलना पड़ सकता है, कुछ करना पड़ सकता है। तो इसलिए वो जब इस तरीके का मतलब आंख बंद करके लेटा हो तो उसे भी हम यही कहेंगे एक छोटी सी नैप ले रहा है, नथिंग मोर, सिर्फ वो आपको चकमा दे रहा है, आंख बंद करके आराम से लेटा हुआ है। अगर उसे लगी कुछ ऐसी वैसी कंडीशन तो वो रेडी टू अटैक है, वो ज़्यादा नींद में नहीं है, तो सोचना नहीं पड़ेगा उठ के। तो कहने का मतलब ये है अलर्ट फॉर एवरीथिंग, मतलब हर चीज़ के वो अलर्ट है इस वाली पोजीशन में। कीप वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. और प्लीज़ अपने डॉग को बहुत सारा प्यार दो, ध्यान रखो।